इसको इसको अच्छी तारे देखिए ये दुनिया का एक सबसे जरूरी फाइनाशल न्यूस पेपर है फाइनाशल टाइम्ज ओव लंडन इसमें अदानी एंड़ मिस्टीरियस कोल प्राइस राइस लंबी कहानी है पहले हमने बीस हजार करोर रुपे की बात की थी और सवाल पूछा था ये पैसा किसका है कहां से आया अब पता लगता है इसमें बीस हजार करोड का फिगर गलत था उसमें बारा हजार करोड और एड हो गए है तो अब टोटल फिगर बतिस हजार करोड का हो गया है अदानी जी इंडोनीशिया में कोईला खरीदते हैं और जब तक वो कोईला हिंदुस्तान पहुंचता है उसका रेट बदल जाता है डबल हो जाता है ऐसे तकरीबन बारा हजार करोड रुपे अदानी जी ने हिंदुस्तान की जन्ता के पॉकिट से निकाला है कैसे कोल प्राइस को गलत दिखा कर ओवर इंवोईस करके यहां पे बिजली के दाम को बढ़ा कर करनाटक में कॉंग्रेस पार्टी ने बिजली के सबसिटी दी है मध्या प्रदेश में हम देने जा रहे हैं अब पता लगता है कि इसका कारण अदानी जी है तो हिंदुस्तान के नागरिकों को यह समझना है कि यह आपका बिजली का बिल बढ़ता जा रहा है इसमें से बारा हजार करोड रुपए आपकी जेब में से सीधा अदानी जीने लिए है और यह यह दुन्या का एक सबसे जरूरी फाइनशल न्यूजपेपर फाइनशल टाइम्स लंडन कह रहा है अब इंट्रेस्टिंग बात यह है कि यह स्टॉरी आती है मगर हिंदुस्तान की मीडिया एक सवाल नहीं पूछती बिजली का मामला है गरीबों का मामला है सीधी चोरी का मामला है मगर हिंदुस्तान में किसी भी अखबार को किसी भी मीडिया चैनल को इसमें इंट्रेस्ट नहीं है कि अग्ड़कशड़ चैनल कि इंट किसी अग्ड़करणpertर चैनल को जा लस्ति फूश्तान फिन देद्टर जा ट्रॉब्स्तान को अग्ड़करण कर दाद्टर किन अग्ड़कर्श नहीं अग्ड़करण in India its price doubles and he has taken approximately 12,000 crores from the pockets of the poorest people in India our electricity prices are going up बिजली के दाम बढ़ते जा रहे है और अदानी जी over-invoicing करते है पैसा गरीबों की जेव से लेते है he takes money from the poorest people interesting question to me the financial times has a huge story this story would bring down any government this is direct theft by a man who has been protected again and again and again by the prime minister of India and the surprising thing is not a single Indian newspaper is interested in picking up this story not a single media channel is interested in picking up this story we are giving electricity subsidies in Karnataka in Madhya Pradesh and while we are giving electricity subsidies Mr. Dhani is over-invoicing coal and stealing directly from the people of India and I don't understand why the prime minister doesn't comment on this this cannot happen without the protection of the prime minister of India it is impossible so the question is why is there no action being taken on this gentleman now I have a CC meeting so if you have a couple of questions on this topic because I would like you not to distract from this topic so if you have a couple of questions on this topic I am happy to answer I am happy to answer सेभी सरकार के से कहती हमें डॉक्यूमेंट्स नहीं मिल रहे हैं मगर इन लोगों को डॉक्यूमेंट्स मिल रहे हैं फाइनेंशल टाइम्स को सारे डॉक्यूमेंट्स मिल गए हैं और हमारी यहां पे सेभी कह रही हमें डॉक्यूमेंट्स नहीं मिल रहे हैं तो तो साफ मामला है हाइस लेवल अव गवर्मन्न से प्रोटेक्शन है प्राइम मिनिस्टर का प्रोटेक्शन है बत्यस हजार करोर रुपए क्लियरली प्रोवन है इसमें मतलब अशे नहीं बोल रहे हैं सारा डॉक्यमेंटेशन है इनके पास मगर कोई action नहीं और इस बार तो हिंदुस्तान की जनता की जेप से चोरी किया जारा है बिजली बिल जवाब जवाब पंक्पा चलाते हो गरीब लोग पंक्त चलाते हैं थी तो याद रखे जब आप बटन दबारे हो जैसे याप बटन दबाते हो यह जैसे मैंने ऐभी यह स् और करवा कौन रहा है अदानी जी के रक्षा कौन कर रहा है हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री तो याद रखिए हिंदुस्तान का युवाः भी याद रखिए जैसे ही आप स्विच दवाते हो चाहे वह बलब हो पंका हो बिजली का पंप हो याद रखिए अदानी जी के जेब में सीधा पैसा जा रहा है और अदानी जी के रक्षा नरेंद्र मोधी कर रहे हैं 32,000 करोड रुपए तो हमने दिखा दिया है पता नहीं और कितना है आप देखिए नहीं हम उठा रहे है और यह मसला सिर्फ हम नहीं उठा रहे है यह मसला अब Financial Times नहीं उठाया है अलग-अलग देशों में inquiry हो रही है लोग सवाल पूछ रहे हैं मगर हिंदुस्तान में कुछ नहीं हो रहा है हिंदुस्तान में बिल्कुल blank check दिया हुआ है अदानी जी को जो भी वो चाहते है Electricity, Power Ports, Airports Agriculture जो भी वो करना चाहते है कर सकते है कोई investigation नहीं होगा भाईयों बहनो 32,000 करोर रुपे यह नंबर आप याद रखिए और आस्ते आस्ते यह बढ़ता जाएगा क्योंकि यह आखरी कहान ही नहीं आसी बहुत हो रहेंगी बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा और याद रखिए जब आप बिजली का प्रयोग करते हैं अदानी जी ओवर इंवोइसिंग करके आपके जेब में से पैसा निकाल रहे है हर यूनिट में आप से पैसा लिया जा रहा है अदानी जी की इंक्वाईरी क्यों नहीं करा रहे है एक बार नहीं अनेक बार सवाल उठे है हमने पार्लोमेंट में बात उठाई पब्लिक मीटिंग्स में हम कहते हैं प्रेस कॉन्फरेंस में हम कहते हैं अदानी जी में क्या बात है कि हिंदुस्तान की सरकार उन पर कोई भी इंवेस्टिगेशन नहीं करा सकती, उन पर कोई सवाल नहीं पूछ सकती, इसका कारण क्या है, इसके पीछे कौन सी शक्ती है, पुरा देश जानता है. तार सिर्ट स्वाल जानता हो। you know subsidizing power to common people now would these states be initiating some kind of probe because some of them are ruled by the congress would you initiate would you i mean recommend that that's that's an interesting that's an interesting idea uh that's an interesting idea we'll look into it नाउल जी अपने लगातार आप पीम से सवाल पूछते कि अदानी मैसा क्या है कि उनकी जाच नहीं करवाई जाती आउ शरद पौधा नहीं से क्या है कि आपने कभी स्वाल पूछा कि अदानी मैसा क्या है कि जा एक ट्रफ पूरा इंडिया ब्लॉक है ऐखम पूरे और अड़ानी के इस्चिव पर एक जुत है शरंद पवार अविए इस पर बिल्कुल करवाएंगे क्यों ने करवाएंगे नहीं देखिये असर हो रहा है क्योंकि जो प्रदानमंत्री की क्रेडीबिलिटी है उस पर सवाल उठ रहा है और सारे लोग जानते हैं हिंदुस्तान की लोग सब जानते है कि कि जो अधानी जी की मदद की जारी है जो उनका उनको प्रोटेक्शन दिया जा रहा है वो सिर्फ एक व्यक्ति दे सकता है दूसरा व्यक्ति नहीं दे सकता, ये गाउ गाउ में लोगों को मालुम है, और गाउ गाउ में लोगों को मालुम है कि अधानी जी ने भ्रष्टचार किया है, चोरी की है, यहाँ पे ओवर इन्वोइसिंग की है, बीस हजार करोर रुपे का मामला उठाए, पूरा देश जान कीजिए, come clean, start the investigation, defend your credibility, पर प्रधान मंत्री अपनी probability की रक्षा नहीं करना चाहते, क्योंकि शायद कोई और कारण है, मैंने सवाल पूचा था, पता नहीं यह किसका पैसा है, बीस हजार करोर रुपे, बारह हजार करोर रुपे, शायद यह अधानी जी का पैसा नहीं है, शायद यह किसी और का है, यह भी हो सकता है, कई सालों से डिमांड कर रहे हैं, जेपीसी तो गठित हुआ नहीं, चौविस का चुनाव बिल्कुल नजदीक है, अगर सरकार बनाने का मौका आपको मिलता है, अधानी तब भी देश में ब्यापार करेंगे, क्या राहूल गान्दी जाच करवाएंगे अधानी का? क्रोड रुपे चोरी करेगा, उसके इंक्वाइरी होगी, क्यों नहीं होगी?